रख होंसला वो मंजर भी आएगा खुसियों का चल कर समंदर भी आएगा तक करना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा नमस्कार साथियों महराज कुमार आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार PVR स्टडी में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ तो छात्रों आज की कलास बहुत ही अच्छी होने वाली है अलग होने वाली है और कुछ खास होने वाली है इसकी वज़ा क्या है आपको पता है वज़ा कुछ और नहीं बहुत कुछ है क्योंकि आज बड़ा इंट्रेस्टेट टॉपिक है पूरक कोड यानि कम्पलिमेंटरी एंगल इसके बारे में हमें पढ़ने का मौका मिलेगा समझ रहे हो ना तो सबसे पहले हम इनके बारे में चर्चा करेंगे इनके बारे में चर्चा बाद में करेंगे और एक्सरसाइज का ये कुष्चन जो उपर दीख रहा है ना इसको तो हल करेंगे 8.3 का पहला लेकिन पहले थोड़ा नाम लेना तो सीख ले ना कहते हैं बैट कोड जिनका योग फल ऐसे दो एंगल जिनका योग फल नब्बे के बराबर होता है वो एक दूसरे के complimentary या पूरक कोड का लाते हैं जैसे अगर हम कहें कि 60 हंस का पूरक कोड क्या है तो 60 हंस में हम कितना जोड दें 60 में की 90 हो जाए तो 60 में 30 जोड़ेंगे तो 90 हो जाएगा यानि जो 60 का पूरक कोड होगा वो 30 होगा ठीक है 30 का पूरक कितना होगा 60 होगा ठीक है इसी तरह से एक और देखिए जैसे कहें कि 50 डिगरी इसका पूरग कोन क्या है भाई है संभी समझ रहे हैं इसी तरह से एक और बताऊ मुझे 45 इसका पूरग कुटन कितना होगा 45 का complimentary angle क्या होगा सभी समझेगे ने बहुत आसान है simple सा है पूरक कोण का मतलब ये होता बाबू दो ऐसे कोण जिनका योग 90 के बराबर हो जाए वो क्या होते हैं दूसरे के पूरक होते हैं complimentary होते हैं इतना सा है बागी कुछ नहीं ठिक है done कोई किसी का सवाल तो बताओ नहीं न हम बात करते हैं मुख रूप से अपने टॉपिक पे ज़्यादा इसमें detail नहीं करेंगे पूरक कोणों के तिरकोड मितिये अनुपाद तो भाई पूरक कोणों के तिरकोड मितिये अनुपाद कैसे होते हैं थोड़ा इनके बारे में अध्यन करना है लेकिन उसके पहले उसके पहले आपको कुछ important fact जानने है important fact क्या जानने है जरा समझना इधर साथियों वैसे यहाँ पर आपके syllabus में ज़्यादा है नहीं इफले में जादा कुछ नहीं बताने वाला हूँ तो जितना है मैं उतना ही बताऊंगा आप इसे नोट कर लिजिए एक परकार का यह सूत रहे ठीक है आपको पता है कि छे मुखे तिरकोड मितियन उपाथ होते हैं होते हैं न sign cos 10 और sec cod cos तो यह आपके सामने कुछ मैं लिख रहा हूँ यह है फार्मूला इनका भी यूज लगे का आगे चलके इफले लिखवा रहा हूँ समझ लीजिए थोड़ा सा समझना है देखिए प्रिये साथियों इसमें आप समझ लीजिए जो मैं बता रहा हूँ sign 10 का उल्टा कॉसेक होता है आप हरदम सीखते आयों यही बताया हूँ शुरू से 10 का उल्टा कॉट होता है sec का उल्टा कॉसेक होता है लेकिन यह कॉसेक बड़ा बेवफा होता है यह बहुते बेवफा होता है एकदम निकम्मा टाइप का होता है पता है काई होता है कौन कौस स्वरी मैंने का से को साय इतना कुछ बूरा भरा बोला लेकिन कौस होता है ऐसा मैंने क्यूं कहा ऐसा इसलिए कहा कि ये सब तो अपने अपने अपोजिट में बदल जाते हैं ठीक है इनमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन cost के साथ problem है cost के साथ problem है किस के साथ है भई cost के साथ ही problem है देखो समझना sign किस में बदल जाता है आपको पता है तोड़ा मुझे रगता लिखना पड़ेगा नहीं आप confused हो जाओगी तो मैं लिख देता हूँ side में रुको देखिए मैंने लिख दिया है मैं यही बदाना चाहता था ध्यान से देखिए साथियों मुखे तिरकोड मिती अनुपात तीन होते हैं जिनके नाम है साइन कॉस और टैन इनके जो अपोजिट होते हैं नहीं बिपरीत ठीक है इन तीनों त्रिकोड में ती अनुपाति के जो बिपरीत होते हैं अपोजिट होते हैं वो साइन का कॉसक होता है कॉसक और टैन का कॉट यह अपोजिट होता है लेकिन जब इनका चेंज होता है बोलें तो इंटर चेंज क्या बोलता है रव यदिदा उल्टा हो जाता है गड़्बड हो जाता है मतलब ये इससे मेच नहीं खाता है कैसे मैंने अभी कहा था कि cause जो है वो बेवफा होता है काहले कहा था क्योंकि देखिए जो और सब हैं अगर cause को छोड़ दें तो और जो सब हैं वो अपने सीधा-सीधा जो opposite है उसी में ये change भी होते हैं थिक है? जैसे 10 है cot में ही change होता है और ये 10 का उल्टा होता भी है cot जो है वो 10 में ही change होता है तीक है? इसमें कोई बदलाव नहीं होता है लेतिं sin जो है को भी पलड़ देता है कॉस साइन को भी दोनों में गड़बड हो जाता है यानि साइन का उल्टा तो कॉस्यक होता है लेकिन जब यह चेंजिंग होता है तो साइन कॉस्यक में नहीं चेंज होता कॉस में होता याद रखना कॉस साइन में नहीं होता है कॉस जो है यह अपने उ मतलब है कि जब कहीं साइन नब्बे माइनस अगर थीटा रहेगा या ए रहेगा जो भी है तो भीया हो अगर कौन नब्बे का है या 270 का है वैसे 270, 180, 360 का आप में सिलेबस में है नहीं यहां पर लेकिन मैं थोड़ा बता दे रहा हूं सुन लीजिए अगर साइन नब्बे माइ अबर यह हो जाएगा कौस ए मतलब वो कौन का मान जो भी रहेगा ठीक है ए रहेगा थीटा रहेगा 45,60,90 जो भी रहेगा कुछ भी हो सकता ठीक है इसी को बोलते हैं चेंजिंग यानि जो साइन था वो चेंज होके कौस में बदल गया ठीक है यहां पर क्या होगा जो कौस 90-1 यह है यह चेंज होके साइन अ हो जाएगा इसी को मैं बोल रहा था कि चेंज होता है ठीक है कौस किसमें चेंज हो गया साइन में अभी आगे जब यह कुश्चन करोगे न जो उपर लिखा है तो अभी सब क्लियर हो जाएगा यह चेंज जोंज का का मतलब है इसे पहले इसलिए लिख लो बस तो 10 वाला का हो जाएगा बाबू यह कौट हो जाएगा यह यानि 10-90-a जो है वो कौट में बदल जाएगा इसी तरह से यह आपस में अपना अदली बदली कर लेते हैं किसमें कौन बदलता है यह मैंने लिख दिया यहाँ देख लो यह जो मैंने बद के फट्टा फट ठीक है डन चलो कि अब कुश्चन पर चलें इतना हो गया तो साथी मेरे ध्यान देना यहाँ पर आप लोग बहुत ही गवर से देख रहे हो ना अगर कुछ भी डाउट है तो बता देना और एक काम और वीडियो को आप थोड़ा सा बैक करके ना अगर नही है टेंसन वाली तो कोई बात ही नहीं है ठीक है हलका सा वीडियो को बैक करिए और लिख लीजिए चलिए आप कुश्चन पर आते हैं देखे साथी हूं कुश्चन जो इस तरह का होता बहुत आफान होता है सिर्फ आपको समझना है बस यह अपोजिट वाले पर ही सभाधार जैसे देखिए पहला प्रफन है साइन 18 डिगरी नीचे दिया है कॉस 72 डिगरी याद रहे यह हमेशा जो कोण होंगे आपस में जिनका एक दूसरे में बदलाव होता है वही रहते हैं ऐसा नहीं कि साइन के नीचे 10 दे दिया जाएगा नहीं अगर इस तरह के कोश्चन में स साथियों इसमें हम एक चीज़ यह समझेंगे यह 18 और 72 है न अगर 90 में से 18 घटा होगे न बाबू तो यह बहातर आएगा बोलो है न सही और अगर हम 90 में से 72 घटाएंगे तो 18 आएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं तो यहाँ पर दो आपसन है इसको हल करने का दो तरीका है म पर 18 की जगा पर बाबू 90 माइनस 20 लिख सकते हैं की नहीं 50 माइनस बाद सकता हूँ न 18 की जगा पर यह होता है न तो हम क्या करेंगे इस पे 90 माइनस 18 कर देंगे आप कहोँगे काए कर रे हो बता रहा हूं नीचे कॉस 72 ऐसे लिख देंगे इसमें कोई बदला नहीं होगा समझना अभी अभी आपने पढ़ा अभी अभी कि साइन 90 माइनस ए ए की जगा पर मैंने बताया कुछ भी हो सकता है यहाँ पर ए की जगा पर 18 है अभी आपने देखा था तो साइन 90 माइनस ए क्या हो गया था भ सागवेंद्र असनेहा तीवारी मानवेंद्र ठीक है बेरी गूट देखो समझो बताता हूं समझो अब क्या होगा यह बदल के कॉस में चला जाएगा तो यह कॉस ए एक ही जगा पर 18 है गड़बड होगा ना गड़बड हो गया मुझे लाग रहा है क्यों गड़बड क्या हो गया समझना एक मिनट के लिए एक मिनट के लिए समझना बता रहा हूं समझना कि साथी आपर हम लोगों ने थोड़ा सा मिस्टेक किया है बताएं कौन सा मिस्टेक है थोड़ा देखना बता रहा हूं अभी मैंने आपको क्या बताया कि 18 की जगा पर हम इसको लिख सकते है अब यह भी बताया ना तो हमने लेकिन इसको लिखा कहा है हमने तो इसमें थोड़ा mistake कर दिया ना यह यहाँ पर 18 नहीं बलकि 72 रहेगा अब यही तो बताया ना भाई अब इसको थोड़ी लिख सकते हैं यह तो बहातर की जगा पर लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा तो बबु यहाँ पर 1880 नहीं यहाँ पर 72 आएगा क्या आएगा 72 ठीक है और नीचे कॉस 72 था यह वज़े कवज़े रहेगा अब दोनों एकदम समान बराबर है बराबर वन अपान वन फाइनल में वन आ जाएगा यह हो गया अंसर समझ में आए एक ही लाइन का था न क्यूं कैसे हुआ ऐसा अब नीचे ब्रेकट में लिख सकते हो ऐसे भी चाहे चूकी साइन 90 माइनस थीटा इक्वल कॉस थीटा यह सूत्र होता है मैंने बताया कि थीटा लिखो चाहे ए लिखो कुछ भी लिख सकते हो ठीक है लिख लिजिए नहीं समझ में आए तो बताईए यह आपका पहला तरीका था देखिए कलास को पूरा इंडे तक देखना है ऐसा नहीं कि बीच में छोटा मोटा देख के भाग जाओ तो ऐसे मज़ा नहीं आएगी फिर तो कहोगे कि गलता है हो रहा है सब गड़बड हो रहा है यही कहोगे फिर है ना लेकिन जब पूरा कलास देखोगे तब पता चलेगा कि हाँ अच्छा हो रहा है आगे चले इसका दूसरा तरीका थोड़ा सा देख लीजिए कोई ज़्यादा अंतर नहीं है कोई भी कर सकता है आसान है बहुत एजी है देखो भाई दूसरा तरीका क्या है बाबू यहां से समझो दूसरा वाला सिकेंड वाला कुश्चन मैं हटाई देता हूँ देखो हम इसमें कुछ नहीं करेंगे जैसे है यह साइन वन एट एट इन ऐसे रहने देंगे और यह कॉस्च सेबंटी टू ना भाई सेबंटी टू की जगा पे हम लिख सकते हैं नब्बे माइनस अठारा लिख सकते हैं ना तो हम इसकी जगा पे कर देंगे कॉस्च यह नब्बे माइनस अठारा समझते चलना एकदम प्यार से ठीक है अब क्या करेंगे यह sin 1818 ऐसे उतर जाएगा और cos 90-a मैंने बताया कि cos 90-θ थीटा बराबर sin थीटा होता है तो यह हो जाएगा sin 1818 अब यह दोनों बराबर है कट जाएगा वन आएगा बही चाहिए यह तरीका लगाओ चाहिए यह दोनों का यह के मतलब है समझ में आए ना यहाँ पर नीचे चाहिए तो लिख लेना सूत्र सूत्र चाहिए तो लिख देना चूकि यह cos 90-θ थीटा equal sin थीटा ठीक है लिख लिख लिजिए कोई भी doubt है तो बताईए यह आपका first question हो गया इसमें किसी को कोई परिसानी नहीं न आगे बढ़ा जाए फिर चलिए second part देखिए second में कहरा बाबू ध्यान से देखो screen पे आ चुका है कहरा कि 10.26 upon court 6.4.14 बहुत आसान है यह भी इसमें क्या करेंगे पहले मुझे यह बताओ किसमें तोडेंगे आप लोग मुझे बस सिर्फ इतना बतादो बाकी कुछ मत बताओ हाँ अई देखो question बहुत आसान है 10.26 है न और court 64 है इसमें एक समानता यह होगी कि आप चाहे तो 90 में से 26 घटा दो तो 64 आजाएगा या फिर 90 में से 64 घटा दोगे तो 26 आजाएगा यह ऐसा होता है क्योंकि बहुत आसान होता यह ठीक है तो question है 10.26 और यह court 64 ठीक है done यही है तो बाबु देखो समझो यहाँ पर हम इसे लिख सकता हूँ 10 90 माइनस 64 और नीचे लिख सकता हूँ इसे court 64 10 90 माइनस थीटा बराबर होता है court थीटा थीटा की जगा पर 64 है और नीचे का 64 ऐसे रहेगा यह cut pit जाएगा एक एक final में one आएगा one upon one last में one ही आएगा समझ में आया यह आपका दूसरा पार्ट हो गया तीसरा पार्ट देखिए इस स्क्रिन पर आ चुका है थार्ड पार्ट इसको भी आप लोग कर लोगे मुझे उमीद है कि सभी बच्चे कर लेंगे इसमें किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए देखो अगर आपने इंट्रोडक्षन पार्ट द्यान से देखा है बिल्कुल दिल लगा के देखा बाबू तो कर लोगे अगर इंट्रोडक्षन तुम नहीं समझ पाए कि साइन का केह में बदलेगा कौन केह में बदलेगा इनकी क्या कहानी है तब यह बहुत मुश्किल होगा समझिये यह कौन में क्या कह रहा है कौस 48 माइनस यह थोड़ा अलग है न साइन 42 इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा अलग है तब भी देखो बाबू यहां से समझो यह कौन नमबर तीसरा है यहां पे हमाल लिखते हैं हम कौस 48 को लिख सकता हूँ 90 माइनस 42 इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं न और माइनस का साइन 42 भाई कौस 90 माइनस थीटा इक्कल होता है साइन थीटा ठीक है कौस 90 माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है और ये साइन थीटा या जो भी था इसको ऐसे लिख लिया दोनों समान है घट गया जिरो आ गया बताओ कितना असान है न इससे असान भी परफन बनता है का नहीं बनता न चलिए इसका चौथा पार्ट देखिए 8.3 में 1st question में 4 पार्ट थे बाबू ठीक है 4 पार्ट था चौथा पार्ट क्या कहता है जरा ध्यान दीजिए समझिए और समझने की कोशिस करिए ये भी बिलकुल इजी है बहुत ही इजी है एकदम सिंपल सा है इसमें भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दिख रहा है ना कॉश्यक 31 है और स्यक 59 है इनमें एक समानता होगी मैंने बताया पूरक कोण है हमेशा अगर question में देखो 90 में से 31 घटा होगे तो 59 आ जाएगा जो की स्यक के साथ में है अगर 90 में से 59 घटा होगे तो 31 आ जाएगा जो की कॉश्यक के साथ में है ठीक है तो समझो भाई यह समझो क्या लिखा है कॉश्यक 31 दिग्री माइनस से 59 डिग्री ठीक है तो हम क्या करेंगे बाबू हम इनको लिखेंगे कॉश्यक 90 माइनस 59 माइनस से 59 इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं न और कॉश्यक बदल जाता है सेक में तो कॉसेक 90 माइनस थीटा बराबर सेक थीटा होता है तो बाबू थीटा की जगापे 59 है और माइनस का सेक 59 फाइनल में 0 आएगा क्या आएगा सुनने आएगा ना बराबर करते जाओ ऐसे एरो लगाते जाओ इस तरह से आपके कुश्चन नंबर 1 के सारे पार्ट कंपलीट हो गया अगर आपका कोई सवाल है तो बताइए अगला कुश्चन देखेंगे लेकिन उसके पहले ध्यान दीजिए कुश्चन नंबर सिकंड देखने के पहले अगर आपने अभी तक PVR Study लहबा चैनल को सब्सक्राइब ने किया PVR Study 3.0 चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंद कर ले अगर आपने PVR Study को Facebook, Twitter और Instagram पे फालो नहीं किया बाबू तो फालो कर ले जिससे कि हमारी कलास के बारे में सारी अपडेट आपको मिलती रहे ठीक है तो कुश्चन नंबर भी ध्यान देना अगला अगला कुश्चन है भई दिखाया नहीं किया इन लोगों ने नहीं अच्छा ये फार्मूना लिख लीजिए पहले तो ये कुश्चन इसक्रिंसार्ट ले लो जो हल हो गए है फिर उसको दिखाता हूं चलो इसक्रिंसार्ट लीजिए जल्दी हो गया डन ठीक है ये सूत रहे आपके लिए इसे भी देख लीजिए इसमें एक इक्जामपल भी लगा है जो मैं अब भी पढ़ाया वही है सब इसमें अलग कुछ नहीं है लेकिन देख लीजिए फार्मूला देखने के लिए ठीक है ओके डन तो भाई अगला कुश्चन अगली क्लास में अब है आज की क्लाफ ये थोड़ा सा छोटा है इसमें बागी मिलेगा आपको डन ट्वरी चलिए जैहिन